एक व्यक्ति हर रोज़ की तरह अपने घर से ड्यूटी के लिए तो निकलता है, लेकिन उसके बाद दोबारा कभी घर ही वापस नहीं आता है और आखिरकार अगले दिन उसकी डेड बॉडी पुलिस को बरामद होती है। पुलिस जब इस केस की जांच पड़ताल करना शुरू करती है तो एक ऐसी सच्चाई से पर्दा उठता है कि जब इसका असलियत उसके परिवार वालों को मालूम चलता है तो वो भी एकदम से चौंक जाते हैं और पुलिस वालों से कहते हैं कि नहीं साहब, ये सब कुछ झूठ है, ऐसा हो ही नहीं सकता है। वाकई में दोस्तों, आज की जो कहानी है ये आपको भी सोचने और समझने पे मजबूर कर देने वाली है। नमस्कार, आदाब, मैं हसमुद्दीन और आप देख रहे हैं Safar Crime Tak। आज की जो सच्ची घटना मैं आपको सुनाने वाला हूँ, ये घटना है भारत की राजधानी दिल्ली शहर की। उत्तरी दिल्ली का एक इलाका पड़ता है गीता कॉलोनी। बात कर रहा हूँ मैं 10 जनवरी 2024 की। दरअसल इसी गीता कॉलोनी के फ्लाईओवर के नीचे झाड़ियों में एक व्यक्ति का डेड बॉडी लोगों को मिलता है। लोग जैसे इस डेड बॉडी को देखते हैं, इस बात की जानकारी नज़दीकी लाल किला पुलिस स्टेशन में देते हैं। इधर पुलिस को जैसे ही सूचना मिलती है, पुलिस अपने टीम के साथ घटनास्थल पर पहुंचती है और सबसे पहले डेड बॉडी को चेक करती है तो मालूम चलता है कि उसके गले पे एक हल्का सा निशान दिखाई देता है, जिसे देख करके पुलिस अंदाज़ा लगाती है कि शायद इसकी गला दबा करके हत्या की गई है। पुलिस जब उसके कपड़ों को तलाशी लेती है तो उसके पास से कोई भी ऐसा प्रमाण पत्र भी नहीं मिलता है जिससे उसकी पहचान हो सके। पुलिस जब उस डेड बॉडी के बारे में वहां पे मौजूद लोगों से पूछताछ करती है तो कोई भी व्यक्ति उस डेड बॉडी का शिनाख्त भी नहीं कर पाता है। इसीलिए पुलिस सबसे पहले डेड बॉडी को अपने कब्जे में लेती है और उसे पोस्टमार्टम के लिए भेज देती है और फिर धारा 302 के तहत अज्ञात अपराधियों के विरोध में मुकदमा दर्ज करती है और इस केस की छानबीन करना शुरू करती है। लेकिन पुलिस के लिए सबसे बड़ा चैलेंज ये हो जाता है कि जब तक मरने वाले व्यक्ति का शिनाख्त नहीं हो जाता, पुलिस इस केस में एक कदम आगे नहीं बढ़ सकती थी। इसीलिए पुलिस अब उस डेड बॉडी का शिनाख्त कराने के लिए एक फ़ोटो लेकर के राष्ट्रीय चार अखबारों में प्रेषित करवाती है। साथ ही साथ उसका लगभग 2000 पंपलेट छपवा करके एरिया के तमाम इलाकों में भी चिपकाती है। लगभग दो दिन का समय गुजर जाता है, पर इसके बावजूद भी ना तो कोई व्यक्ति थाने में पहुंचता है और ना ही उस मरने वाले व्यक्ति के बारे में पूछताछ करता है। पर जैसे ही दो दिन का और समय गुजरता है, 14 जनवरी 2024 को छावला पुलिस स्टेशन में दो लोग पहुंचते हैं, जिसमें एक महिला और एक पुरुष। व्यक्ति का नाम है राहुल यादव, जिसकी उम्र है लगभग 32 साल। महिला का नाम है पूजा। राहुल अपने साथ एक फ़ोटो लेकर के छावला पुलिस स्टेशन में जाता है और पुलिस वालों से कहता है कि साहब, मेरा नाम राहुल है और ये मेरी भाभी पूजा। दरअसल एक मेरा बड़ा भाई है जिसका नाम है हितेंद्र। दरअसल हितेंद्र पिछले तीन चार दिनों से लापता है। ये बोल करके घर से गया था कि मैं अपनी ड्यूटी पे जा रहा हूँ, लेकिन उसके बाद से घर ही वापस नहीं आया।
जब हम उसके नंबर पे फ़ोन कर रहे हैं तो उसका नंबर भी लगातार स्विच ऑफ बता रहा है। राहुल जैसे ही वो फोटो पुलिस को दिखाता है, पुलिस वो फोटो देखकर पहचान लेती है और पुलिस राहुल से कहती है कि दरअसल इसकी हत्या कर दी गई है। लाल किला थाने की पुलिस ने इस व्यक्ति की डेड बॉडी को बरामद की है, आप वहां पे जाकर के पता कीजिए। छावला थाने की पुलिस जैसी इस तरह की बातें राहुल और पूजा से कहती है, राहुल और पूजा लाल किला पुलिस स्टेशन में जाते हैं और वहां के पुलिस को जाकर के फ़ोटो दिखाते हैं। वहां की भी पुलिस जब उस फोटो को देखती है, देखकर पहचान लेती है। पुलिस दोनों को लेकर के मोर्चरी में जाती है और उस डेड बॉडी को दिखाती है। इधर पूजा और उसका देवर राहुल जब उस डेड बॉडी को देखते हैं, देख करके चीख चीख करके रोने लगते हैं और रोते हुए पुलिस वालों से कहते हैं कि साहब ये कोई और नहीं बल्कि मेरा ही बड़ा भाई हितेंद्र है। आखिरकार हितेंद्र की शिनाख्त हो जाती है। पुलिस दोनों से कहती है कि शायद किसी ने हितेंद्र की हत्या कर दी है, लेकिन अभी तक इसका पोस्टमार्टम नहीं हुआ है। जैसे ही पोस्टमार्टम हो जाएगा हम इसकी डेड बॉडी तुम दोनों के हवाले कर देंगे, लेकिन इससे पहले तुम दोनों से कुछ पूछताछ करनी है। पुलिस दोनों को लेकर के फिर से थाने में आती है और फिर दोनों से पूछताछ करती है। पुलिस सबसे पहले राहुल से पूछताछ करती है कि हितेंद्र काम क्या करता था। इस पे राहुल के भाभी पूजा पुलिस वालों से कहती है कि साहब मेरे पति एक कंपनी में ऑडिट का काम करते थे और उनका एरिया नोएडा से उत्तराखंड का मिला था। दरअसल सप्ताह में एक ही दिन घर पे आते थे और मैक्सिमम अपने काम में ही बिजी रहते थे। 9 जनवरी को अपने काम के सिलसिले से घर से निकले, लेकिन शाम के वक्त जब मैं उनके नंबर पे फ़ोन की, उनका नंबर स्विच ऑफ बता रहा था। उसके बाद से मैं अगले सुबह तक भी लगातार फ़ोन करते रही, लेकिन मेरे पति का मोबाइल दोबारा ऑन ही नहीं हुआ। इसीलिए इस बात की जानकारी मैंने अपने देवर राहुल को दी। राहुल को जैसे ही मालूम चला, राहुल भी दो दिनों तक उनकी हर जगहों पर तलाश किया, पर इसके बावजूद भी उनका कहीं कुछ पता नहीं चला। इसीलिए आज मैं राहुल को लेकर के अपने पति का गुमशुदगी का रिपोर्ट दर्ज कराने के लिए छावला पुलिस स्टेशन में गई थी। पूजा जैसी इस तरह की बातें पुलिस वालों से कहती है, पुलिस फिर से पूजा से पूछताछ करती है कि क्या तुम लोगों को किसी पे शक है कि हितेंद्र की हत्या कौन कर सकता है, क्या हितेंद्र का किसी के साथ में कोई दुश्मनी थी। इस पे पूजा पुलिस वालों से कहते कि नहीं साहब, मेरा पति बेहद ही सीधा साधा इंसान थे, उनका किसी के साथ कोई झगड़ा तकरार भी नहीं था। लेकिन राहुल पुलिस वालों से कहता है कि नहीं साहब, मेरे भाई के दो दोस्त हैं, जिसमें से एक का नाम है जेम्स और दूसरे का नाम है रॉकी। दरअसल कुछ दिन पहले जेम्स और रॉकी मेरे भाई से एक लाख रुपए मांग रहे थे। इसी बात को लेकर दोनों के बीच में झगड़े तकरार भी हुआ था।
राहुल जब इस तरह की बातें पुलिस वालों से कहता है, पुलिस राहुल से सवाल करती है कि क्या तुम्हारे भाई ने उन दोनों से कर्जा लिया था? इस पर राहुल कहता है कि साहब, इस बारे में मुझे कुछ नहीं मालूम है, लेकिन मेरे भाई का एक जिगरी दोस्त है जिसका नाम है जितेंद्र। दरअसल मैं अपने भाई को ढूंढते हुए जितेंद्र के पास गया था। जब मैंने जितेंद्र से पूछताछ किया तो जितेंद्र बता रहा था कि 9 तारीख की उसकी मुलाकात मेरे भाई से हुई थी। उसके बाद से जितेंद्र ही खुद मेरे भाई को लेकर के रॉकी और जेम्स के घर पे लेकर के गया था। उसके बाद से मेरे भाई का कुछ पता नहीं चल रहा है। राहुल जैसी इस तरह की बातें कहता है, पुलिस को पूरा यकीन हो जाता है कि शायद अब इस हत्या के बारे में हितेंद्र के दोनों दोस्त रॉकी और जेम्स ही बता सकते हैं। पुलिस रॉकी और जेम्स के राहुल से एड्रेस पूछती है तो राहुल कहता है कि साहब, जेम्स चंदर बिहार का रहने वाला है और रॉकी टैगोर गार्डन का रहने वाला है। पुलिस को जैसे ही दोनों का एड्रेस मिल जाती है, पुलिस जेम्स और रॉकी दोनों के घर पे पहुंचती है। लेकिन पुलिस जब दोनों के घर पे पहुंचती है तो मालूम चलता है कि जेम्स और रॉकी अपना घर छोड़ करके फरार हो चुके हैं। पुलिस दोनों का नंबर भी ले लेती है, लेकिन पुलिस जब दोनों के नंबर पर फ़ोन करती है तो दोनों का नंबर भी लगातार स्विच ऑफ बताने लगता है। इसीलिए पुलिस अब दोनों का नंबर सर्विलांस पर डाल देती है। और जैसे ही दो दिन का समय गुजरता है, आखिरकार पुलिस दो दिन बाद दोनों को अपने कस्टडी में लेकर थाने में पहुंच जाती है। पुलिस जब रॉकी और जेम्स से हितेंद्र की हत्या के बारे में पूछताछ करती है, दोनों बिना किसी सख्ती दबाव के तुरंत ही सच्चाई कबूल कर लेते हैं। रॉकी पुलिस वालों से कहता है कि हाँ साहब, हितेंद्र की हत्या हमने ही किया है और हमें अपने किए पे कोई पछतावा नहीं है। दरअसल हितेंद्र दोस्त के नाम पे कलंक था। रॉकी पुलिस वालों से कहता है कि साहब, मुझे मालूम है कि राहुल ने आप लोगों से बताया होगा कि हितेंद्र ऑडिट का काम करता है, लेकिन ये झूठ है। दरअसल हितेंद्र ऑडिट का काम नहीं करता था, बल्कि लड़कियों का सप्लाई करने का काम करता था, साथ ही साथ लड़कियों का दलाली भी करता था। पुलिस दोनों से पूछताछ करती है कि तुम इतने दावे से कैसे कह सकते हो कि हितेंद्र लड़कियों का सप्लाई करने का काम करता था। इस पे दोनों एक ही जवाब देते हैं कि साहब, उस धंधे में हम खुद दोनों भी थे, हम तीनों मिल करके इस धंधे को चला रहे थे। लेकिन दोनों जब इस हत्या की पूरी कहानी बताते हैं तो वाकई में इसे सुनने के बाद खुद हितेंद्र के परिवार वालों को भी अपने कानों पर यकीन नहीं होता है। दरअसल हितेंद्र अपने परिवार वालों से झूठ बोला था कि वो ऑडिट का काम करता है, लेकिन हितेंद्र ऑडिट का काम ना करके बल्कि लड़कियों को होटल में सप्लाई का काम करता था। हितेंद्र अपने टीम में रॉकी और उसके दोस्त जेम्स को भी रखा था। दरअसल इस टीम में रॉकी की प्रेमिका प्रियंका भी थी। ये चारों मिलकर के देहात में जाकर के गरीब लड़कियों को पटाते हैं, नौकरी दिलाने के नाम पर शहर में लेकर के आते हैं और फिर उन्हें होटल में सप्लाई करना शुरू कर देते हैं। उन्हें मजबूर करते हैं, उनको साथ मार पिटाई करते हैं और अच्छा खासा कीमत लेकर उनको धंधे पर उतार देते हैं।
इस तरह का धंधा करके ये लोग अच्छा खासा पैसा कमाते हैं, लेकिन हितेंद्र इस बारे में अपने परिवार वालों से कभी नहीं बताता है। इसीलिए हितेंद्र जब अपने घर से निकलता है, एक सप्ताह तक अपने घर से गायब रहता है और सप्ताह में एक ही दिन घर पे वापस आता है। लेकिन इस पूरे खेल का मामला तब बिगड़ जाता है जब घटना से लगभग पाँच महीने पहले हितेंद्र अपने चार दोस्तों के साथ बेंगलोर के ललित होटल में लड़कियों को सप्लाई करने के लिए जाता है। वहाँ पे बेंगलोर की पुलिस उसे पकड़ लेती है और पकड़ करके जेल भेज देती है। इधर हितेंद्र जब जेल चला जाता है, तीन महीने तक अंदर रहता है। हितेंद्र को अब डर सताने लगता है कि अगर मैं जल्दी जेल से बाहर नहीं निकला, इस बात की जानकारी उसके परिवार वालों को मालूम चल जाएगा। एक दिन रॉकी जब जेल में हितेंद्र से मुलाकात करने के लिए जाता है तो हितेंद्र रॉकी से कहता है कि जितना जल्द हो सके मेरा बेल करवाओ। उसके बाद से रॉकी और जेम्स मिल करके एक लाख रुपये का इंतजाम करते हैं और तुरंत ही हितेंद्र का बेल करवा देते हैं। हितेंद्र जैसे ही जेल से बाहर आता है, आकर के फिर से अपने धंधे में उतर जाता है। लेकिन उसके बाद से रॉकी और जेम्स जब अपना एक लाख रुपया हितेंद्र से मांगते हैं, हितेंद्र पैसा वापस करने के लिए तैयार ही नहीं होता है। इसी बात को लेकर के तीनों के बीच में झगड़े तकरार शुरू हो जाता है। बार बार कहने के बावजूद भी जब हितेंद्र पैसा वापस नहीं करता है, आखिरकार एक दिन रॉकी और जेम्स हितेंद्र का कार भी छीन लेते हैं। कार छीनने के बाद से उसके गैंग से बाहर निकल जाते हैं। लेकिन रॉकी को मालूम था कि हितेंद्र का एक शादीशुदा महिला के साथ में प्रेम प्रसंग चल रहा है, इसीलिए रॉकी भी अब हितेंद्र को इस धंधे से बाहर निकलने के लिए जिस महिला के साथ में उसका प्रेम प्रसंग चल रहा था, उसके पति को सब कुछ बता देता है। लेकिन इस बात की जानकारी हितेंद्र को मालूम चल जाता है कि उसका जो भी सीक्रेट था उसके दोस्तों ने ही धोखा दिया है। इसलिए अब हितेंद्र दोनों से बदला लेने की ठान लेता है। लेकिन जैसे ही इधर हितेंद्र दोनों से बदला लेने की ठान लेता है, इस वजह से रॉकी और जेम्स काफ़ी डर जाते हैं। रॉकी और जेम्स सोच लेते हैं कि इससे पहले कि हितेंद्र उन दोनों के ऊपर हमला करे, दोनों मिलकर के हितेंद्र को इस दुनिया से हटाने का तय कर देते हैं और फिर हितेंद्र को इस दुनिया से हटाने के लिए एक षड्यंत्र बनाते हैं। दरअसल दोनों जाकर के हितेंद्र से मुलाकात करते हैं और अपनी गलतियों की माफ़ी मांग लेते हैं। हितेंद्र भी दोनों को माफ़ी नहीं करता है, बल्कि पहले जैसे ही दोनों पे भरोसा कर लेता है। उसके बाद से रॉकी और जेम्स अपने षड्यंत्र में प्रियंका को भी शामिल कर लेते हैं और इसी षड्यंत्र के तहत 9 जनवरी 2024 को हितेंद्र के नंबर पे फ़ोन करते हैं। उस वक्त हितेंद्र अपने दोस्त जितेंद्र के साथ मौजूद था। जैसे ही फ़ोन करते हैं, रॉकी अपने घर पे बुलाता है।
हितेंद्र अपने दोस्त जितेंद्र से कहता है कि मुझे लेकर के रॉकी के घर पे छोड़ दो। जितेंद्र लेकर के उसे रॉकी के घर पे जाता है और छोड़कर वहां से वापस आ जाता है। उसके बाद से जेम्स और रॉकी अपने दोस्त विपिन के साथ मिलकर के हितेंद्र को अपने कार में बिठा लेते हैं और शराब पिलाने के लिए ठेके पर लेकर जाते हैं। शराब तो पिलाते हैं, लेकिन दिन भर इधर उधर गाड़ी घुमाकर अंधेरा होने का इंतजार करने लगते हैं। रास्ते में जब गाड़ी घुमाते हैं, रास्ते में ही चारों के बीच में झगड़े तकरार शुरू हो जाता है। जैसे ही झगड़े तकरार शुरू होता है, ये तीनों मिलकर गाड़ी के अंदर ही हितेंद्र की गला दबाकर हत्या कर देते हैं। हितेंद्र जैसे इस दुनिया को छोड़ के चला जाता है, उसके बाद से हितेंद्र की डेड बॉडी को ठिकाने लगाने के लिए रात्रि के वक्त गीता कॉलोनी के फ्लाई ओवर के पास पहुंचते हैं और वहीं से उसकी डेड बॉडी झाड़ियों में फेंक देते हैं। उसके बाद से वापस अपने घर चले जाते हैं। वाकई में दोनों जब ये पूरी कहानी पुलिस वालों को बताते हैं, पुलिस इन दोनों के ही तहरीर पर उसके दोस्त बिपिन और प्रेमिका प्रियंका, इन दोनों को भी अपने कस्टडी में लेकर आती है। फिलहाल पुलिस ने इन चारों आरोपियों को अपने कस्टडी में लेकर इन सब पे गंभीर धाराओं में मुकदमा दर्ज करके जेल भेज दिया है। लेकिन पुलिस जब इस केस का खुलासा करती है, खास करके इसका असलियत हितेंद्र की पत्नी पूजा को जब मालूम चलता है, तो पूजा पुलिस वालों से कहती है कि नहीं साहब, सब के सब झूठ बोल रहे हैं, दरअसल मेरे पति ऑडिट का ही काम करते थे। दोस्तों, इस पूरी घटना के बारे में आप क्या सोचते हैं? आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।